आपका स्वागत है Modern Class Room में। आज हम UP GK पढ़ेंगे। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आपको अपने राज्य की जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए आज हम UP GK पढ़ेंगे। इस क्लास में टोटल तीस क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, लगभग हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को पूर्व में से किस नाम से जाना जाता था? यूनाइटेड प्रोविंस, आर्य प्रदेश, अवध प्रांत, उत्तरी प्रांत। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, यूनाइटेड प्रोविंस। क्वेश्चन नंबर दो, उत्तर प्रदेश में नागों का प्रधान केंद्र कौन सा था? सारनाथ, कौशाम्बी, तक्षशिला, मथुरा। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, मथुरा। क्वेश्चन नंबर तीन, उत्तर प्रदेश राज्य एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, दस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस, सात जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही, ए सही है, सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर चार, उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में। इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, उन्नीस सौ चौरानवे में। कब पारित किया गया? उन्नीस सौ चौरानवे में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक समय तक रहने वाला व्यक्ति का नाम बताइए। गोविंद बल्लभ पंत, श्री नारायण दत्त, चौधरी चरण, चरण सिंह, हेमवती। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, गोविंद बल्लभ पंत। सबसे अधिक समय तक ये मुख्यमंत्री उत्तर, उत्तर प्रदेश के रहे थे। ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः, उत्तर प्रदेश में सबसे अल्प समय तक कौन मुख्यमंत्री के पद पर रहे, यानी सबसे कम समय तक? हेमवंती, गोविंद, त्रिभुवन, इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, त्रिभुवन। सबसे कम समय तक त्रिभुवन। क्वेश्चन नंबर सात, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, संसद, मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल। इसका ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, राज्यपाल। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा, कौन करता है? राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर आठ, उत्तर प्रदेश में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, राष्ट्रपति। ठीक है, <clears throat> फिर से देख लेते हैं सातवां, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही था? राज्यपाल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फिर से, उत्तर प्रदेश में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? इसमें राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर नौ, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? एक स्तरीय, चतुर्स्तरीय, त्रिस्तरीय, द्विस्तरीय। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सही है सी, त्रिस्तरीय। ठीक है, त्रिस्तरीय आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर दस, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? राज्यपाल को, राष्ट्रपति को, मुख्यमंत्री को, किसी को नहीं। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, राज्यपाल को। ठीक है, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार केवल राज्यपाल को है, न को न ही राष्ट्रपति का है, न ही मुख्यमंत्री का है। ठीक है, भंग करने का अधिकार केवल राज्यपाल को है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? इलाहाबाद, मथुरा, अलीगढ़, सारनाथ। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, सारनाथ। ठीक है, सारनाथ सही होगा। फिर से देख लेते हैं, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर भारत में कहाँ पर है? इलाहाबाद, मथुरा, अलीगढ़, सारनाथ। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही रहेगा, सारनाथ। क्वेश्चन नंबर बारह, गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? मथुरा, कौशाम्बी, प्रयाग, सभी। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सभी सही रहेगा। ठीक है, डी, सभी प्रमुख केंद्र थे, मथुरा भी था, कौशाम्बी और प्रयाग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? अठारह सौ सतहत्तर, सत्रह सौ सत्तावन, अठारह सौ पचासी, अठारह सौ सत्तावन। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, अठारह सौ सत्तावन। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। फिलहाल तीसों तीसों महत्वपूर्ण हैं, लेकिन सभी क्वेश्चन को अच्छे से देखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नजर किस नगर में स्थित है? लखनऊ, मेरठ, आगरा, बनारस। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, आगरा। विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? आगरा। सभी लोग जानते हैं ताजमहल कहाँ है? आगरा में है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का कार्यकाल कब तक रहा? उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ निधन, उन्नीस सौ चौवालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन। इसमें आपका आंसर ए सही है, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ इनका निधन हो गया था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुआ? ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर आपका बी सही रहेगा, सारनाथ में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, अठारह सौ छप्पन, उन्नीस सौ इकसठ। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही रहेगा, उन्नीस सौ सैंतीस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ? लखनऊ, मेरठ, इलाहाबाद, कानपुर। इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी सही रहेगा, Meerut. Option number B Meerut. फिर से देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ था? लखनऊ, मेरठ, इलाहाबाद, कानपुर। इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, मेरठ। ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? 27 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950, 6 दिसंबर 1950, 21 मार्च 1947। इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, 26 जनवरी 1950। ठीक है, 26 जनवरी 1950। उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? 26 जनवरी 1950। क्वेश्चन नंबर 20, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? महात्मा गांधी, चौधरी चरण सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। फिर से देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? महात्मा गांधी, चौधरी चरण सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? 9 जुलाई 1925, 16 फरवरी 1925, 15 अगस्त 1925, 9 अगस्त 1925। इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, 9 अगस्त 1925। क्वेश्चन नंबर 22, उत्तर प्रदेश में चंदवार का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी, बारह सौ पाँच ईस्वी, ग्यारह सौ अट्ठासी ईस्वी, ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी। ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी। ठीक है, फिर से देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में चंदवार का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरानवे, बारह सौ पाँच, ग्यारह सौ अट्ठासी, ग्यारह सौ निन्यानवे। इसमें ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेईस, उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी, पंद्रह सौ चौवन ईस्वी, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी, पंद्रह सौ चौबीस ईस्वी। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी सही रहेगा, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं, उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, पंद्रह सौ तीस ईस्वी में, पंद्रह सौ बाईस ईस्वी में। इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी से रहेगा, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। ठीक है, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर ने आगरा नगर पर अधिकार किया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? सोलह सौ पाँच, सोलह सौ सत्ताईस में, सोलह सौ अंठावन में, सोलह सौ पचास में। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी से रहेगा, सोलह सौ अंठावन में। ठीक है, उत्तर प्रदेश में सामूगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? सोलह सौ अंठावन ईस्वी में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 26, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है? देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है? फतेहपुर, लखनऊ, जौनपुर, आगरा। इसमें ऑप्शन नंबर आपका कहाँ सही रहेगा? फतेहपुर सीकरी में, ठीक है। बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है? फतेहपुर सीकरी में। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं। उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? इलाहाबाद, गोरखपुर, कौशाम्बी, सारनाथ। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी सही रहेगा, सारनाथ, ठीक है। कहाँ स्थित है? सारनाथ में। क्वेश्चन नंबर 28, उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? मौर्य काल, गुप्त काल, शुंग काल, कुषाण काल। इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी से रहेगा, शुंग काल, ठीक है। इसमें क्या रहेगा? शुंग काल। उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? शुंग काल का है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29, उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ स्थित है? कानपुर, लखनऊ, फतेहपुर, आगरा। इसमें ऑप्शन नंबर आपका डी से रहेगा, आगरा, ठीक है। लाल किला कहाँ स्थित है? आगरा में। उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? ध्यान रखिएगा, मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? कानपुर, लखनऊ, फतेहपुर सीकरी और आगरा। इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, आगरा। क्वेश्चन नंबर 30, उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? कनिष्क, समुद्रगुप्त, अशोक, बिंदुसार। इसमें ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा, अ-, अशोक, ठीक है। क्या रहेगा? अशोक। फिर से देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? कनिष्क, समुद्रगुप्त, अशोक, बिंदुसार। इसमें ऑप्शन नंबर सी से रहेगा अशोक, ठीक है। आपका क्वेश्चन समाप्त होता है। ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने राज्य की जानकारी रखें, ठीक है। इसलिए ये UP GK पढ़ाया गया है। आज ये पहला सेट कराया गया है, ऐसे अभी कई सारे सेट आने बाकी हैं, ठीक है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर दिया करें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे जो भी वीडियो डाला जाए वो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए, ठीक है। आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन हो सकते हैं ताकि वहाँ पे आपको इस क्लास का पीडीएफ मिल सके, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।